देखो, बहुत सारे बच्चों की ये समस्या रहती है कि सर हमारा selection क्यों नहीं होता, जबकि हम तो रात दिन मेहनत करते हैं। और रियलिटी है ये कि बहुत सारे बच्चे हैं जो कि दिन रात मेहनत करते हैं अपने माता पिता के लिए सोचकर कि हाँ कैसे न कैसे इस ज़िंदगी में उनका नाम अच्छा किया जाए, अपनी परिवार की परिस्थितियों को बदला जाए, जो कष्ट हम भोग रहे हैं उनसे निकला जाए, लेकिन फिर भी selection नहीं होता है। और वो मेरे ख्याल से दिन में लगभग बारह घंटे से ज़्यादा भी पढ़ते हैं, कुछ छः घंटे पढ़ते हैं, कुछ आठ घंटे दस घंटे अपनी परिस्थितियों से, अपने संसाधनों से लड़कर, लेकिन फिर भी selection क्यों नहीं होता, उसके पीछे रीजन है। जितने ध्यान रखिएगा, आपने देखा होगा गांव में आप बोलते हो जिसका selection होता है, जिसके नंबर ज़्यादा बोलते हो और इसका selection हो गया, ये तो बहुत कम पढ़ता था। आपको ऐसे कई उदाहरण मिलेंगे, ये तो बहुत कम पढ़ता था, ये तो बहुत कम ये करता था, लेकिन इसका selection हो गया, ये कैसे लग गया। गांव में से हजारों उदाहरण मिलेंगे आपको, शहर में मिलेंगे, आपके दोस्तों में मिलेंगे, जो कम पढ़ता था उसका selection लेकिन आपका नहीं होता। देखो ज्यादातर लोग क्या करते हैं, चिंतित रहते हैं। सबसे पहले तो अपनी चिंता को दूर करना है, ठीक है। चिंता करने से इंसान नष्ट हो जाता है, उसकी बुद्धि नष्ट हो जाती है। किसी भी बात के लिए चिंतित मत रहिए, सबसे पहले संतोष रखिए कि अगर इस दुनिया में आप आए हो, ऊपर वाले ने मुंह दिया है, खाने को भी कुछ ना कुछ देगा। हर इंसान की तकदीर अलग होती है, हर इंसान की किस्मत अलग होती है, हर इंसान अलग है, तो उसका सारा कुछ अलग रहेगा। अपना कंपेरिजन किसी दूसरे से ना करेगी, उसकी जिंदगी में ये चल रहा है, मेरी जिंदगी में इतने कष्ट का। पहली बात, चिंता नहीं करे। चिंता करने से क्या होता है, दिमाग में सोचने की क्षमताएं खत्म होती है, पढ़ने में दिल कम होता है, बस घसरपिटी चलती रहती है। पहली बात ये, डरना नहीं है, अपनी परिस्थितियों से लड़ना है। नौकरी सब कुछ नहीं है, इसके अलावा भी बहुत कुछ है। डर जिस बच्चे के अंदर आ जाता है वो सक्सेस नहीं हो पाता, वो पेपर के टाइम उसके साथ में धोखा होता रहता है, या बहुत पढ़ने के बाद में भी उसको चीजें याद नहीं होती। डर परिस्थितियों का कि मेरा अगर selection नहीं होगा तो क्या होगा, अरे क्या होगा, selection नहीं होगा तो कोई बात नहीं भाई, और कुछ करेंगे जिंदगी में, बड़ा selection ही सब कुछ थोड़ी ना है। ये चीज हमेशा रखनी है। selection नहीं होगा तो हम बहुत तगड़े टीचर बन जाएंगे, बहुत लेवल के हिंदुस्तान में बहुत ऐसे लोग हैं जो फेल होके आज कई लोगों को सक्सेस कर रहे हैं, तो आप भी कर सकते हो। समझ में बात। अब आते हैं पढ़ाई के मुद्दे पे। पढ़ते समय गलती क्या करते हो? पहली बात तो चिंता नहीं करनी है, डरना नहीं है परिस्थितियों से। और selection उन बच्चों का कैसे हो जाता है जो स्वतंत्र रहते हैं, क्योंकि वो जब भी पढ़ते हैं स्वतंत्र माइंड से पढ़ते हैं। स्वतंत्र माइंड से पढ़ने से चीजें याद होती है। अब बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि सर हमको याद नहीं होता। याद कैसे होता है? याद होता है रिपीटेशन से। कोई याद करने की दवाई नहीं आती। अगर दवाई आती तो दुनिया में हर कोई इंसान दवाई लेके ही याद कर लेता। जितनी बार जितनी बार ज्यादा आप किसी चीज को बोलोगे उतनी ही बार ज्यादा आपको याद होगा। यानी बार बार चीजों को पढ़ने से याद होता है, ध्यान रखना। ऐसे याद नहीं होता। आप एक बार पढ़िए याद नहीं हुआ, सौ बार पढ़िए देखिए याद नहीं होता। चलो आप एक ही लाइन को सौ बार ट्राई करिए, उसके बाद में याद नहीं होता, याद तो आएगी आप जिंदगी भर नहीं भूलोगे। बस वही बात, आप ज्यादा से ज्यादा रिहर्सल करिए, अपने आप याद होने लग जाएगा।
इसके अलावा क्या करें, इसके अलावा जो जिन बच्चों का selection है उनकी एक आदत देखना तुम कि वो जब पढ़ते हैं स्वतंत्र माइंड से, जिस समय जो काम करते हैं उसको स्वतंत्र माइंड से करिए। यानी अगर खेल रहे होते हैं तो खेलने में मस्त रहते हैं, बातें कर रहे होते हैं बातों में मस्त रहते हैं, लेकिन जब पढ़ते हैं तो सिर्फ पढ़ते हैं। पढ़ते समय आप ध्यान रखिए, अगर आप दिन में बहुत ज्यादा पढ़ोगे तो दिमाग में थकान रहेगी और पढ़ते समय आपके मन तो कहीं और रहेगा और पढ़ने में आपका ध्यान नहीं रहेगा। बस हाँ, ये फॉर्मेलिटी के तौर पे आप किताब लेके बैठते हो, तो ऐसी स्थिति मत करिए। फॉर्मेलिटी के तौर पे कभी किताब लेके मत बैठिए, क्योंकि आप किसको बना रहे हो, किसको दिखा रहे हो कि मैं पढ़ रहा हूं, किसी को नहीं दिखाना है। कोई आप बारह घंटे पढ़े, आप पेपर में पास हुआ, कोई नहीं मानेगा कि आप पढ़ते थे, कोई नहीं मानेगा। अगर आपका selection हो गया, आप सक्सेस है, तो लोग मानेंगे कि हाँ ये पढ़ता था, भले आप तो एक ही घंटा पढ़ते था। इसलिए किसी को प्रूव करने की जरूरत नहीं है कि आप पढ़ रहे हो कि नहीं पढ़ रहे हो। जितना आपका दिल करे उतना पढ़िए, धीरे धीरे अपने दिल की क्षमताएं बढ़ाइए और थोड़ा ज्यादा ज्यादा पढ़िए। लेकिन ये नहीं कि मन नहीं कर रहा लेकिन किताब लेके बैठे हैं कि लोग क्या बोलेंगे, पढ़ाई नहीं करता, ऐसा कभी नहीं सोचना। ऐसा जो लोग सोचते हैं वो कभी पास नहीं हुए। बस अपनी इच्छा के अनुसार पढ़िए, तभी ज्यादा याद होगा, तभी ज्यादा अच्छी चीजें दिमाग में आएगी, तभी दिमाग चलना शुरू होगा। अगर आप छह घंटे किताब लेके, छह घंटे कोई इंसान लगातार किताब लेके बैठेगा तो कैसे उसकी मन स्थिति एक जैसी होती? कभी नहीं होती। आपको बिल्कुल विराम देना पड़ेगा। चालीस पैंतालीस पचास मिनट पढ़ने के बाद में पांच से दस मिनट आपको साइड वाइड में इधर उधर टॉयलेट पानी के लिए घूमना है या कुछ भी करना है या किसी से बात करनी, तो आपका दिमाग स्वतंत्र रहेगा। आप लगातार पांच छह घंटे पढ़ोगे, ऐसा किसी का दिमाग नहीं होता है, ठीक है। तो पढ़ते समय स्वतंत्र रखें अपने माइंड को, जितनी आपकी कैपेसिटी है उतना पढ़िए। अगर आपको नींद आ रही है और आप जबरदस्ती बैठे हो तो वो किसी काम का नहीं है। अगर नींद आ रही है तो ले लो, वो सबसे बेस्ट रहेगा, लेकिन फिर जल्दी उठिए और पढ़ाई करिए। अब एग्जाम को टारगेट करिए कि मुझे इन इन एग्जाम की तैयारी करनी है। सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है कि हाँ मुझे इन इन एग्जाम की तैयारी करनी है, उन एग्जाम को सबसे पहले टारगेट करिए। उसके बाद में जब एग्जाम आप टारगेट कर लेते हो, उसके बाद में आपको क्या करना है, उस एग्जाम में सबसे मोस्ट, मोस्ट पार्ट कौन सा है ये देखना है। सबसे पहले आपको उसी मोस्ट पार्ट को तैयार करना है। जैसे मुझे पता है ज्यादातर मेरे चैनल से जो बच्चे जुड़ रखे हैं वो ssc gd और Delhi Police की जो तैयारी करते हैं या Army की तैयारी करते हैं वो बच्चे ज्यादा है। अब जो ssc gd वाले बच्चे हैं या Delhi Police वाले, इन सभी बच्चों के लिए सबको पता है, मेरे बताने की जरूरत नहीं, इन सब बच्चों को पता है कि हमारे लिए मैथ और रीजनिंग सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है। अगर ये हमने पचास में से अगर उनपचास या पचास नंबर ले आए तो हमारा selection कोई रोक नहीं सकता। अब आपको पता है फिर भी आप नहीं पढ़ रहे हो, फिर भी आप जीके पढ़ रहे हो, तो मुझे बताओ आपसे मूर्ख कौन होगा? फिर भी आप जीके हिंदी पढ़ रहे हो, फिर आपसे मूर्ख कौन होगा मुझे बताओ, जब आपको पता है, बताने की जरूरत नहीं है। अब तुम्हारा जवाब क्या आता है, सर हमको मैथ आती नहीं है। भाई कैसे नहीं आती मुझे बताओ मैथ?
तुम बच्चे हो छोटे, अरे 18 साल के बच्चा है, कोई छोटा नहीं है। आप टेबल से शुरू करो, टेबल का मतलब पहाड़े से, दो का पहाड़ा याद करो, फिर तीन का याद करो, चार का याद करो, ऐसे पहले पहाड़े याद करो, उसके बाद में वर्ग याद करो, फिर घन याद करो, फिर संख्या पत्ती के नियम सीखो, यानी भाजकता के नियम, भाजक कैसे होते हैं, इकाई किसको बोलते हैं, दाई किसको बोलते हैं, विषम संख्या किसको बोलते हैं, सम संख्या किसको बोलते हैं, परिमेय संख्या किसको बोलते हैं, अपरिमेय संख्या किसको बोलते हैं, भाज्य संख्या किसको बोलते हैं, अभाज्य संख्या किसको बोलते हैं, ये चीजें सीखो। ये जिस दिन सीख लोगे उस दिन आपकी बेसिक चीजें क्लियर हो गई। उसके बाद में आप सरलीकरण सीखो, यानी भिन्न क्या होती है, भिन्न को किस प्रकार हल करते हैं, ये चीजें सीखो। भिन्न और सरलीकरण और संख्या पत्ती के नियम, वर्ग गुणा टेबल जोड़ बाकी गुणा भाग ये सीख लिए, इसका मतलब मैथ सीख ली। अब इसके बाद में तो कॉन्सेप्ट याद रखने हैं भाई, ये आ गई लो मैथ, इससे आसान तो कुछ है ही नहीं। अरे इससे आसान तो कुछ है ही नहीं। अब होता क्या है मैं बताऊं, आप क्या करते हो, सीधे सीधे कहां जाते हो, प्रश्नावली पे, कि सबसे पहले मैं प्रतिशत पढ़ूंगा, सबसे पहले प्रतिशतता पढ़ूंगा, उसके बाद में औसत पढ़ूंगा, उसके बाद में चाल पढ़ूंगा, उसके बाद में कार्य क्षमता वाले पढ़ूंगा, फिर ट्रेन पढ़ूंगा। अब इन सभी के लिए या मैथ का कोई भी पार्ट, उसके लिए सरलीकरण तो सबसे जरूरी है। अब सरलीकरण आपको आता नहीं है, सरलीकरण आपको आता नहीं, भिन्न के नियम आपको पता नहीं, संख्या के नियम आपको पता नहीं, संख्या एक करती कैसे है ये आपको पता नहीं, भाजकता के नियम पता नहीं, इकाई दहाई का पता नहीं, विषम सम का पता नहीं, तो ये कभी नहीं सीखोगे ये। बेटा जो चीजें शुरुआत में सीखनी हो, मुझे बताओ कि अगर आपके पास में दस सीढ़ी हैं, पहली सीढ़ी पे पहला चढ़ना पड़ेगा, अगर डायरेक्ट दसवीं पे जंप मारोगे तो दांत टूट जाएंगे। वही काम करना है। अगर आपको मैथ नहीं आती, आप शुरू से शुरू करिए, मैं गारंटी लेता हूं तीस दिन के अंदर अंदर आपको मैथ आ जाएगी। तो अभी आपके पास में छह महीने नौ महीने पड़े, मैथ का बाप आ जाएगा भाई आपको। तीन महीने आप मैथ और रीजनिंग के पीछे पड़ जाओ, पूरी मैथ सीख लोगे, और selection की गारंटी मेरी है। हम तो गारंटी बेच चलाते हैं और यही काम करते हैं कि एक दिन में बच्चों के ज्यादा से ज्यादा आठ से क्लासें अभी प्रेजेंट टाइम में सात से आठ क्लास सिर्फ मैथ और रीजनिंग की ही चलाने की कोशिश करते हैं, ताकि वो जीरो से सीखे। जो अकेडमी में बच्चा आता है उसको हम पहले पहाड़े सिखाते हैं। आपने देखा होगा, आज आप लाइव देख लेना, पहाड़े लिख रहे थे सारे बच्चे, सबसे पहले उनको चालीस तक पहाड़े याद कराते। अब आप सोचते हो हम बड़े बच्चे पहाड़े याद तो न करें, अरे क्यों नहीं करोगे भाई, करना पड़ेगा। आपने पहले नहीं पढ़ाई की है, पहले पहाड़े याद करेंगे, फिर तीस तक का इन बच्चों को वर्ग याद कराएंगे, फिर इनको घन याद कराएंगे, फिर इसके बाद में इनको संख्या पत्ती में बताएंगे कि ये विषम है, ये सम है, ये अभाज्य है, ये अभाज्य, ये संख्याएं सिखाएं। फिर इनको भिन्न सिखाएंगे, कौन सी बड़ी भिन्न है, कौन सी छोटी भिन्न है, सरलीकरण के नियम बताएंगे, बोर्ड मास के नियम बताएंगे, पहले क्या होता है, पहले ब्रैकेट होता है या क्या होता है, कैसे हल करते हैं, पॉइंटों में संख्याओं को कैसे समझते हैं, भाग कैसे देते हैं, गुणा कैसे करते हैं, ये चीजें सिखाते हैं हम, तो आपको भी सीखनी। अब जिस दिन आप ये तीन चीजें सीख गए जो मैं बता रहा हूं मोर इंपॉर्टेंट, एक तो आपको सभी संख्याओं के वर्ग, घन, क्यूब ये याद होना चाहिए। दूसरा संख्या पत्ती के नियम, यानी भाजकता का नियम, परिमेय अपरिमेय संख्याएं, भाज्य अभाज्य संख्याएं, विषम संख्याएं, सम संख्याएं, ये याद हो गई। उसके बाद में सरलीकरण ये, और इसके बाद में भिन्न, ये तीन चीज अगर आपने सीख ली तो इसका मतलब है कि आपकी मैथ क्लियर है। इससे आगे की आप सारी चीजें सीख लोगे। ये आपका बेस है, बेस मजबूत कर लो, अपने आप मैथ मजबूत हो गई। और अगर ये सीख गए तो रीजनिंग में तो प्रॉब्लम आनी नहीं, नहीं। अब आप तीन प्रश्नावली सीख नहीं पाते, ऐसा हो सकता है कि आप मुझे बताओ दिल पे हाथ रख के, क्या ऐसा हो सकता है आप नहीं सीख पाओगे? अरे पीछे ही पड़ जाओ साला, तीन महीने में ये सीखेंगे पहले, बाकी छोड़ो। हो सकता है कि आप नहीं सीखो, आप इसकी पाई पाई याद कर लोगे पेज नंबर सहित, लेकिन समझते नहीं हो आपको क्या करना है क्या नहीं करना है, इस चीज पे जाते नहीं हो आप। थोड़ा फोकस करिए जिंदगी के लिए, अपने आप चीजें समझ में आएगी। जितने बच्चे मेरे SSC GD की तैयारी कर रहे हैं, Delhi Police की तैयारी करिए, ये फॉर्मूला अपना लो बेटा अगर नौकरी चाहिए, बाकी आपकी मर्जी है, जीवन आपका है, ठीक है। इस प्रकार से पढ़े, टारगेट करिए पहले चीजों को कि हाँ उसके लिए सबसे मजबूत, उसके बाद में आप लाइए रीजनिंग को प्रैक्टिस करिए। जीके हिंदी के आप सभी को पता है, जितनी ज्यादा देर पढ़ोगे याद रहने लग जाएगी, बार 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 निरंतर करोगे रिपीट, अपने आप याद हो जाएगी एक दिन, ठीक है। जय हिंद, जय भारत लाडलो।